हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हो? ठीक हो गए? चलिए देखता हूँ मैं नए क्वेश्चन के साथ फिर मैं एक बार हाजिर हुआ हूँ उड़ान सेना रिटर्न में। तो इस चैनल को, इस चैनल पर अगर आप नए हो तो उड़ान सेना रिटर्न को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें, ठीक है, और बेल आइकॉन को क्लिक कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आपके पास पहुँचे, है ना। तो ठीक है, देखते हैं किस टाइप से क्वेश्चन आता है। और इसमें जो है प्रीवियस क्वेश्चन है, विगत वर्षों का, बहुत सारे पहले सालों का कलेक्शन है इसमें, तो मैं करा रहा हूँ, तो इसे देखें और समझें कि किस टाइप से क्वेश्चन आता है। जो नहीं आता है उसे कॉपी पर आप ज़रूर लिख लें एक बार, कि ताकि आपको पता चल जाए। जो आता है कम से कम इसमें आप लोगों को फिफ्टी परसेंट आता होगा, फिफ्टी परसेंट नहीं आ रहा होगा, है ना। कितना कितने लोग को सेवेंटी फाइव परसेंट आ रहा होगा। तो जो भी कहे ना ट्वेंटी परसेंट हो या टेन परसेंट हो या फाइव परसेंट, जो भी दो चार क्वेश्चन भी हो उसे आप ज़रूर अपने कॉपी पे लिख लें, ताकि अच्छा लगे कि जो मुझे नहीं आया मैं लिख लिया, एक बार ज़्यादा समझ में आ जाएगा, है ना। तो चलिए देखते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिया जाता था पहले एग्ज़ाम में जो आता था, बहुत ही भारी नहीं आता था, बहुत ही सिंपल साधारण क्वेश्चन आता था। तो इसलिए देख लेते हैं, सिंपल ही क्वेश्चन आता है, उसमें लड़के लोग आंसर देने में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उसे मैं बता रहा हूँ, तो आप लोग समझें और करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। आप लोग की इस चीज़ को ज़रूर निभाएं और जितने लोग देखते हैं एक लाइक ज़रूर करें, है ना। और जो क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन मैं छोड़ता हूँ आप लोग के लिए, उसका आंसर दें, आप लोग नहीं दे रहे हैं, है ना। हम बार बार बोल रहे हैं और आप लोग नहीं कर रहे हैं, जिससे पता चल रहा है हमें कि आप लोग अच्छे से वीडियो नहीं देख पा रहे हैं। जो भी तन मन देख रहे हैं उसके बाद स्किप करके आगे बढ़ जा रहे हैं या काट दे रहे हैं। तो नहीं, स्किप करके ना देखें, वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि 30 मिनट 20 मिनट भारी टाइम नहीं होता, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता। 20 मिनट आप सोते रहोगे और कान में लगा लोगे हेडफोन और ये आप लोग देख लोगे, है ना। तो चलिए देखते हैं, टाइम नहीं गंवाते हुए मैं इतना बोल देता हूँ आप लोग के लिए कि ताकि आप लोग समझें और करें, है ना। तो पहला क्वेश्चन है उड़ान सेना रिटर्न में कि श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है। तो श्रमिक दिवस यानी मजदूर दिवस इसको कहते भी हैं, है ना। तो मजदूर दिवस हम लोग जो मनाते हैं एक मई को मनाया जाता है। कितना तारीख को मनाया जाता है? एक मई को मनाया जाता है। क्लियर। और इसी में था दो तीन ऑप्शन और है, तो उसे भी मैं करा देता हूँ, तो उसे भी आप ज़रूर कर लें। जैसे तीस क्वेश्चन अगर gk होता है तो वहाँ पे पचास चालीस पचास क्वेश्चन करीब gk हो जाता है। तो ऐसे अगर हम बीस सेट आपको करा दिए तो यानी एक हज़ार हो जाएगा। तो ज़रूर आप लोग करें, है ना।
तो चलिए देखिए, अभी मजदूर दिवस था एक मई और आपका था ये एक दिसंबर जो है, एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है। एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया मनाया जाता है। आठ मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है। आठ मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है। तो ज़रूर ये सब कर लें, अच्छा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ऑप्शन रहेगा जो आपको आता होगा उसी में से कंफ्यूज होकर आप मार दोगे कोई ना कोई। चलिए, काला सोना किसे कहा जाता है? तो काला सोना सोना जो है कोयला को कहा जाता है, है ना। काला सोना कोयला को कहा जाता है। देखिए, पेट्रोल का भी एक नाम है तो उसे द्रवित सोना कहा जाता है। पेट्रोल का क्या नाम देता है? द्रवित सोना, है ना। द्रवित सोना किसे कहा जाता है? तो पेट्रोल को कहा जाता है। चलिए, तीसरा नंबर है कि बिरजू महाराज का नाम किस लिए जाना जाता है? बिरजू महाराज का अगर नाम प्रचलित है तो क्यों है, वो क्यों क्या थे? तो ये कथक नृत्य के डांसर थे, है ना, कथक नृत्य। तो ये कथक नृत्य करते थे, इसलिए बिरजू महाराज को जाना जाता है। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन, आगे क्वेश्चन चार नंबर है कि धनराज पिल्ले किस खेल से जुड़े हैं? तो धनराज पिल्ले जो हैं वो आपको हॉकी से जुड़े हैं। किससे? हॉकी से। जैसे अगले साल 2000 ये क्या बोलते हैं 19 वाले में, आर्मी वाले में दे दिया था गया एआरओ में कि साहब में क्रिकेट से संबंधित व्यक्ति कौन है, तो वहाँ पे ऑप्शन था, है ना, तो ऑप्शन में वहाँ सहवाग था। उसी तरह से आपको ऐसे भी ऑप्शन दे देगा या फिर आपसे दूसरा दूसरे टाइप से, जैसे एक बार आपको दे देगा कि क्रिकेट से संबंधित कौन है या फिर दे देगा कि सहवाग किससे संबंधित है, तो दोनों एक ही क्वेश्चन होता है, तो आप उसे देख लें। पंच शब्द किस खेल से संबंधित है? जैसे गुगली बार बार आता है, गुगली है ना, कैच, थ्रो, ये सब जो है क्रिकेट से है। उसी तरह से पंच, तो पंच जो होता है हम लोग फैट जो सीधा सीधी बोलते हैं मुक्का, उसको बोलते हैं पंच, ठीक है। तो ये मुक्केबाजी से संबंधित है। किससे संबंधित है? मुक्केबाजी से। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है? सत्यार्थ प्रकाश एक बुक का नाम है, इसका लेखक जो है स्वामी दयानंद है। कौन है? स्वामी दयानंद है। चलिए थोड़ा सा फास्ट अब करते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी रचना मुंशी प्रेमचंद की नहीं है? ऐसे क्वेश्चन इसमें देता है कि निम्न में से कौन सा रचना मुंशी प्रेमचंद का है, तो यहीं पर ऑप्शन देखना है कि है या नहीं है, जो है पूरा पढ़ना है पहले। तो देखिए पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, ये तीसरा ऑप्शन, तीनों ऑप्शन तक मुंशी प्रेमचंद का रचनाकार है। यानी ग, ग, गोदान भी उनका है, गवन भी है, कफन भी है, सब उन्हीं का है, लेकिन कौन इसमें नहीं है? तो जो है उसके छोड़ के, तो गीता और गोविंद यानी गीत गोविंद जो है जयदेव के द्वारा लिखा गया था, ये मुंशी प्रेमचंद का किताब नहीं है। तो मुंशी प्रेमचंद का आप ऐसे याद कर सकते हैं, लिख लीजिएगा, रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन और गोदान, चार गो हो जाएगा, और एगो कफन यानी पाँच। अगर ये पाँच याद रखते हैं तो आपको हो जाएगा। श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? तो श्रीलंका का पुराना नाम जो है सिलोन है। क्या है? सिलोन है।
चलिए ठीक है, नौ नंबर देखते हैं कि नौ नंबर क्या कह रहा है है ना। थोड़ा सा इसे बड़ा कर लेते हैं, ये हो गया छोटा। चलिए देखते हैं आईएसआई, नौ नंबर क्वेश्चन था, आईएसआई किस देश से संबंधित है? तो आईएसआई जो है ये पाकिस्तान से संबंधित है ना, पाकिस्तान का एक एजेंसी है आईएसआई, उसी से संबंधित है। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो दिल्ली चलो का नारा जो है सुभाष चंद्र बोस ने दिए थे, है ना। तो ये सब याद रखिएगा, नारा से भी याद रखिएगा कि कौन कौन नारा दिए हैं, जैसे करो या मरो, है ना, ये सब जो नारा है। चलिए आगे देखते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन, भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा है? तो भारत का प्रथम उपग्रह जो है आर्यभट्ट है, ये रूस से छोड़ा गया था, है ना। चलिए आगे देखते हैं बारह नंबर क्वेश्चन कि भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल, तो इसका आंसर आप दीजिएगा, मैं ऑप्शन भी आपको दिखा दूंगा, तो उसका आंसर आप दीजिएगा, भारत का भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है, ठीक है। आप लिख के आंसर ज़रूर कमेंट में हमें दें। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए ऑप्शन बारह नंबर का यही है कि गोबी, सहारा, थार या नागा पर्वत। तो आपको आंसर देना इसी चार में से कौन है जो आपका ये बारह नंबर का है। तो चलिए तेरह देखते हैं कि सबसे अधिक साक्षरता वाला प्रांत, देखिए सबसे अधिक साक्षरता वाला प्रांत, प्रांत मतलब राज्य कौन है? तो सबसे ज़्यादा साक्षर जो है तेरह तिरानवे परसेंट देता है वो केरल का है। केरल सबसे ज़्यादा साक्षर वाला राज्य कहलाता है। बिहार का विषाद, विषाद यानी बिहार का शोक, है ना, बिहार का शोक किसे कहा जाता है या बिहार का विषाद किसे कहा जाता है? तो कोसी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? कोसी को कहा जाता है, है ना। बंगाल का शोक दामोदर को कहते हैं, उसी तरह से बिहार का शोक जो है कोसी को कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं पंद्रह नंबर, झारखंड की राजधानी है। तो झारखंड की राजधानी जो है ये रांची है। ये बार बार क्वेश्चन आ रहा है आप लोग का, तो ये सब राज राजधानी जरूर आता है। कौन सा गैस जहरीली है? तो ऑक्सीजन तो हम लोग लेते हैं तो जहरीली नहीं है, नाइट्रन नाइट्रोजन ऑक्साइड भी नहीं है, हाइड्रोजन भी नहीं है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है सबसे ख़राब गैस है, यानी सबसे जहरीली गैस है। सी ओ टू इसको, इसको सॉरी सी ओ से इसको एक सेकेंड, इसको हम लोग सी ओ से सूचित करते हैं। किससे? सी ओ से, जो गाड़ी के धुआं से निकलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड। चलिए ठीक है, सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि शक्ति का मात्रक है। तो शक्ति का मात्रक जो है आपका वाट है। क्या है? वाट है। पानी का घनत्व सबसे अधिक किस ताप पर होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, है ना, चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे ज़्यादा उसका घनत्व होता है। उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो उत्तल दर्पण जो है गाड़ी के साइड मिरर में प्रयोग किया जाता है ज़्यादातर। तो ये तो ऑप्शन नहीं। डॉक्टर के लैंप में, हेड लैम्प में जो होता है वो अवतल दर्पण होता है, इसमें अवतल दर्पण। कार के हेडलाइट है उसमें भी अवतल दर्पण, ये सब में अवतल दर्पण। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कोई नहीं। गाड़ी के साइड मिरर के रूप में है ना, या बगल वाले दर्पण के रूप में, शीशा के रूप में प्रयोग होता है। चुंबक सर्वाधिक आकर्षक करता है, किसको सबसे ज़्यादा खींचता है अपने ओर? तो ये लोहा को, है ना, क्योंकि लोहा से ही मैग्नेट बनता है, इसलिए मैग्नेट खींचता है, चुंबक को लोहा को खींचता है। एलपीजी में मुख्यतः है, एलपीजी किसका मिश्रण है? इससे भी क्वेश्चन पूछता है कि एलपीजी किसका मिश्रण है, मिश्रण है, या एलपीजी का मुख्य घटक कौन है, या एलपीजी मुख्यतः है, तो ये प्रोपेन तथा ब्यूटेन है ना, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, इसका बी ऑप्शन हो जाएगा प्रोपेन और ब्यूटेन जो है एलपीजी का मुख्य घटक है या मुख्य स्रोत है, ठीक है, तो इसको ध्यान दे लीजिएगा। यह किसका मिश्रण है? तो प्रोपेन और ब्यूटेन का। कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना है? तो कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है, है ना। कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र, चलिए इसका भी आप आंसर दीजिएगा। कैल्शियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या है, है ना, तो इसका आंसर आप दीजिएगा क्या है। चलिए एक ऑप्शन इसमें मैं यहीं पे लिख देता हूँ, जो है सी ए सी ओ थ्री। ये तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तीनों ऑप्शन में आपको देना है A B C. A B C में कौन आंसर होगा आप उसका ज़रूर हमें जवाब दें, ठीक है। ये आप लोग से रिक्वेस्ट है, मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है। चलिए आगे देखते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या है। चलिए देखिए उसका ऑप्शन भी ऐसे सी में वही था सी ए सी ओ थ्री और कोई नहीं। तो चलिए देखते हैं अब उसमें से आप आंसर ज़रूर तेईस के हमको दीजिए, है ना। दो क्वेश्चन मैं दिया हूँ, दो क्वेश्चन का ज़रूर आप आंसर दीजिएगा। हेमोग्लोबिन पाया जाता है, तो हेमोग्लोबिन जो है वो रक्त में पाया जाता है, रक्त जो लाल है हेमोग्लोबिन के ही कारण होता है, है ना। विटामिन सी सबसे अधिक पाया जाता है, तो देखिए नींबू में भी पाया जाता है, आंवला में भी, तो सबसे अधिक पूछ रहा है तो सबसे अधिक जो हो जाएगा वो आंवला में हो जाएगा, सी ऑप्शन। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं छब्बीस नंबर कि घींघा किसकी कमी के कारण होता है। तो घींघा जो हम लोग को होता है वो आपको आयोडीन की कमी से होता है। तो आयोडीन जो नमक में मिलता है, इसमें आप आयोडीन युक्त नमक खाएं ताकि आप घींघा रोग नहीं हो। सत्ताईस नंबर सत्ताईस नंबर है कि रक्त जमने में सहायक विटामिन है। तो विटामिन अगर पूछ दे तो विटामिन का आंसर देना है, अगर विटामिन नहीं है तो वहाँ पर ऑप्शन आपको देखना है कि क्या होता है। तो दोनों में बता देता हूँ, विटामिन अगर है तो विटामिन के की कमी के कारण रक्त जो जमता नहीं है, अगर विटामिन के ठीक है तो रक्त जम जाएगा, और अगर विटामिन नहीं है तो होता है प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स जो होता है उसके कारण ही रक्त जमता है, प्लेटलेट्स की मात्रा कम जाएगी, रक्त नहीं जमेगा। चलिए आगे देखते हैं अट्ठाईस नंबर, अट्ठाईस है कि भारी जल का रासायनिक सूत्र है। तो भारी जल जो है उसका रासायनिक तो डी टू ओ है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। एच टू ओ जो होता है वो जल का होता है, साधारण जल का, और डी टू ओ जो है भारी जल का होता है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। रक्त का पीएच मान होता है, तो रक्त का पीएच मान जो है सेवन पॉइंट फोर होता है, है ना। मैं इसको बताया था तो मैं इसे ट्रिक से भी करा दूंगा पीएच मान। तो आप लोग हमें सपोर्ट करोगे तभी ना सपोर्ट करोगे, मैं हर टाइप से क्वेश्चन आप लोगों को करा दूंगा, तो ज़रूर आप लोग देखते रहें। और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब चैनल को कर लें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तीस नंबर gk का लास्ट क्वेश्चन है और ऐसे मैं इसमें मैं मैथ भी कराऊंगा, तो चलिए देखता हूँ। एच आई वी संबंधित है, तो एच आई वी जो है आपका एड्स से है ना, एड्स से संबंधित है। जैसे एक आपका आंसर ये हो जाएगा कि इसका एड्स। जैसे अभी कह देगा कि कोविड नाइन्टीन क्या है, तो एक कोरोना वायरस है, उसी तरह से एच आई वी क्या है, तो एक एड्स है, है ना। तो चलिए बस इसमें ये gk इतना ही था, आगे मैं मैथ इसी में सॉल्यूशन कर रहा हूँ। चलिए अब मैथ देखते हैं कि मैथ कैसे इसको सॉल्यूशन करना है कम समय में। देखिए बारह मिनट तेरह मिनट में मैं gk कर दिया तीस को। अब आप लोग और करोगे तो और कम दस से दस मिनट में बताता हूँ कि एवरेज दस मिनट जाएगा, है ना। और मैथ करोगे तो बीस मिनट, तो यानी तीस मिनट में क्लियर। तो देखते हैं इसको। किसी वस्तु का क्रय मूल्य एक हज़ार रुपया है तो इसे बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है, विक्रय मूल्य। तो बस इसको बनाना है, तो विक्रय मूल्य पूछ रहा है, तो विक्रय मूल्य पूछ रहा है, आपको दे दिया है क्रय मूल्य, जो दिया है उसको ले लेना है और गुने। तो अगर बुक कह रहा है एक हज़ार क्रय मूल्य, तो हम ले लेंगे सौ रुपया क्रय मूल्य। कितना लेंगे? सौ रुपया क्रय मूल्य। क्रय मूल्य की तुलना क्रय मूल्य से करना है, विक्रय मूल्य की तुलना विक्रय मूल्य से करना है। तो ये जो दिया हुआ था क्रय मूल्य दिया था, तो मैं भी क्रय मूल्य मान लिया कि सौ रुपया ले लिया। अब कह रहा है बीस प्रतिशत लाभ, तो अगर सौ रुपया के वस्तु बीस प्रतिशत लाभ पर बेचेंगे तो कितना में बेचेंगे बाबू? एक सौ बीस में। तो चलिए दो जीरो से दो जीरो और बारह एक सौ बीस में एक जीरो से गुना हो जाएगा, यानी बारह सौ रुपया। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा बाबू? बी। चलिए आगे देखते हैं अब हम बत्तीस नंबर क्वेश्चन। बत्तीस कह रहा है कि किसी धन का दस प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष में मिश्रधन चौदह सौ रुपया हो जाता है, वह धन बताइए। तो मैं इसका क्वेश्चन पहले करा चुका था कि अगर मिश्रधन चार चौदह इतना दिया हुआ है तो आप किस टाइप से बनाओगे। तो चलिए इसको मैं तो चलिए देखते हैं, इसको भी मैं शॉर्ट विधि से बताता हूँ। मैं लॉन्ग विधि से भी बताया था, इसको शॉर्ट विधि से बताता हूँ कि मैं तुलना करने बोल रहा हूँ। तो चलिए अपना मैं एक धन मान लेता हूँ कि मेरा धन कितना है। तो मैं धन मान लिया कितना रुपया, सौ रुपया, ठीक है। तो सौ रुपया जब धन हो गया तो उसका ब्याज दे ले है, दर दिया हुआ है दस प्रतिशत, समय दे दिया है चार, चार वर्ष। तो मैं मूल ब्याज निकाल लेता हूँ, है ना। तो ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुने दर गुने समय। तो मूलधन सौ और गुने दर कितना हो गया दस और गुने समय कितना हो गया चार और बटा सौ। तो सौ से सौ कैंसिल, तो दस चौ चालीस, चालीस मेरा आ गया ब्याज। तो मिश्रधन कितना हो जाएगा बाबू, क्योंकि हम मिश्रधन दे दिया, क्या दिया हुआ है मिश्रधन, तो मिश्रधन की तुलना मिश्रधन से करूंगा मैं। तो मेरा मूलधन आया चा-, सॉरी ब्याज आया चालीस और सौ था मूलधन, तो मिश्रधन बराबर होता है मूलधन प्लस ब्याज, तो मूलधन प्लस ब्याज यानी कितना हो गया एक सौ चालीस रुपया। तो चलिए तुलना करेंगे, बुक कह रहा है चौदह सौ, मैं कहूँगा एक सौ चालीस, पूछ रहा है मूलधन, तो मूलधन से मैं क्या कर दूंगा, गुना कर दूंगा बाबू। तो चलिए मूलधन कितना था बाबू, सौ लिया था ना मैं मूलधन, तो सौ से गुना कर दिया। तो चलिए ये कट जाएगा, ये कितना बार में, दस बार में, तो दस से सौ में गुना करूँगा एक हज़ार, यानी बी ऑप्शन। कितना शॉर्ट में बन गया। तो तुलनात्मक अगर विधि आप जानोगे तो बहुत ही शॉर्ट में विधि बनेगा। कंसेप्ट से भी अगर देखना चाहते हो तो मेरा आप डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा लिंक उसका, ठीक है। मैथ का साधारण ब्याज ये सब सब पूरा दिया हुआ है, चक्रवृद्धि ब्याज, टोटल ऑल मैथ आपको पढ़ा दिया गया है, ठीक है। जो भी आपका बेस है तो आप जाके देख लोगे, कंसेप्ट एंड ट्रिक दोनों हो जाएगा, क्लियर। चलिए आगे देखते हैं तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि राम, श्याम और मोहन किसी काम को क्रमशः दस, पंद्रह तथा बीस दिन में पूरा करते हैं, यदि तीनों मिलकर इसे करें तो कितना दिन में समाप्त। बहुत ही बहुत मतलब नॉर्मल मैथ इसको हम बोल सकते हैं। तो देखिए राम जो कर रहा है दस दिन में कर रहा है, श्याम कर रहा है पंद्रह दिन में, मोहन कर रहा है बीस दिन में, तीनों मिलके अब कह रहा है कितना दिन में करेगा। तो इसको शॉर्ट विधि से बनाइए। तो चलिए मैं लिख देता हूँ, ऐसे लिखना आप लोग, अगर बुक थोड़ा सा शॉर्ट करना तो दस, श्याम लिख देना आप पंद्रह और मोहन लिख देना बीस। चलो ये तीनों का एलसीएम निकालना, ठीक है, तीनों को क्या निकाल देना, एलसीएम निकाल देना, है ना। तो एलसीएम जो आ जाएगा दस पंद्रह बीस का कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा एलसीएम, साठ ऊपर लिख दिए। अब दस में साठ से भागा देंगे तो छः, पंद्रह से भागा देंगे तो चार और बीस से भागा देंगे तो तीन। तो छः चार दस और तीन तेरह, यानी साठ बाई तेरह। अब भागा दे दो तो तेरह चौ बावन और आठ साठ होता है, तो यानी चार पूर्णांक आठ बटा तेरह दिन। अब ये कहाँ पे ऑप्शन आपका है, तो ये ऑप्शन आपका सी में है। किसमें है, चार पूर्णांक आठ बाई तेरह। तो चलिए देख लेता हूँ ऑप्शन, तो ये देखिए सी में आपका ऑप्शन है, है ना। तो बस कै सेकंड लगा, दस से पंद्रह सेकंड बहुत ज़्यादा लगेगा आप लोग को, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि दस घंटा समय दे दिया है, दस घंटा दूरी दे दिया है पंद्रह किलोमीटर और चाल पूछ रहा है। तो चाल बराबर क्या होता है बाबू, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। तो चलिए दूरी बटा समय ले लेता हूँ मैं। दूरी कितना है पंद्रह, समय कितना है दस, भागा दे देंगे तो आ जाएगा वन पॉइंट फाइव किलोमीटर पर घंटा, यानी डेढ़ किलोमीटर पर घंटा का स्पीड से वो चला तो दस घंटा में पंद्रह किलोमीटर चला, है ना। चलिए चौंतीस हो गया। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पैंतीस है रेशियो से, तो इसे भी बहुत ही शॉर्ट में बनाऊंगा मैं, देखता हूँ किस टाइप से दिया है। कह रहा है कि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, बी और सी दे दिया है पाँच अनुपात तीन। तो चलिए लिख ले, लिख लेता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा लिखना आपको है, है ना। चलिए देखते हैं, यहाँ पर तो ए और बी दे लिए हैं, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी अनुपात सी कितना दे दिया है पाँच अनुपात तीन। चलिए यहाँ देखिए बी और बी कॉमन है, तो मैं भी यहाँ पर बी और बी कॉमन कर दिया, चार और पाँच। तो कॉमन करूँगा तो दोनों यहाँ देखिए बी और बी बराबर है, लेकिन यहाँ पे बी और बी बराबर नहीं है, चार है एक पाँच है। तो बराबर करने के लिए जस्ट अपोजिट गुना कर दीजिए। तो मैं इसमें पाँच से गुना कर दूंगा, इसमें चार से गुना कर दूंगा। तो चलिए अब पूछ रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी, तीनों पूछ रहा था आपसे, क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो ए अनुपात बी अनुपात सी पूछ रहा था, तो चलिए अब गुना कीजिए। तो पाँच मैं इससे जब ये गुना होता है समीकरण में तो पूरा में होता है, तो पाँच से करूँगा तो तीन में, तो तीन पचे पंद्रह अनुपात पाँच में चार से तब पाँच चौ बीस, पाँच से चार में करूँगा है ना तब बीस, फिर ये तो पाँच से चार में हो ही गया क्योंकि ये तो बी ए का वैल्यू था, यहाँ बी ए का वैल्यू था, तो दोनों सेम ही आएगा। अब करेंगे तीन से चार में, तीन से चार में तो तीन चौ बारह, यानी पंद्रह अनुपात बीस अनुपात बारह कहाँ पर है, पंद्रह बीस बारह, पंद्रह बीस बारह देख लो तो आपका बी ऑप्शन है। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन। छत्तीस नंबर भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। चार सौ का दस प्रतिशत प्लस पाँच सौ का पंद्रह प्रतिशत बराबर वाट, यानी क्या होगा। तो चलिए मैं इसी में सोल्व कैलकुलेशन करता हूँ। प्रतिशत जब हट जाएगा तो कितना हो जाएगा नीचे सौ, यहाँ भी प्रतिशत अगर हट जाएगा तो नीचे कितना हो जाएगा सौ। तो का मतलब क्या होता है गुना, तो दो जीरो से दो जीरो ही कट जाएगा, दो जीरो से यहाँ भी दो जीरो कट जाएगा, तो चार में दस से तो चालीस और प्लस पाँच में पंद्रह से तो पंद्रह पचे पचहत्तर, जोड़ दे हुए तो कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। तो एक सौ पंद्रह कहाँ पे है बाबू, सी। तो बस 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 हो गया। चलिए आगे देखते हैं सैंतीस नंबर क्वेश्चन, तुरंत मार के फट से निकल जाना है। किसी वर्गाकार आकृति की एक भुजा दस मीटर है, तो वर्गाकार में जब एक भुजा दस है तो पूरा भुजा यानी दस दस ही है। इसके चारों ओर दो मीटर चौड़ा रास्ता है, केवल रास्ता का क्षेत्रफल। तो देखिए एक अंदर एक ऐसा वर्ग है, एक बाहर से वर्ग है, तो अंदर वाला जो है उसका भुजा आपको दस दे दिया है, तो दस सबे है, है ना, दस सब है आपका वर्ग है। तो इसका चारों ओर रास्ता की चौड़ाई कितना है बाबू, दो मीटर है। तो दो मीटर इधर बढ़ेगा तो दो मीटर इधर बढ़ेगा, यानी एक बड़ा वर्ग एक छोटा वर्ग। तो बड़ा वर्ग में से हम छोटा वर्ग को अगर घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, आपका रास्ता की चौड़ाई निकल जाएगा। रास्ता यही है ना बाबू, मैं देखता हूँ फिर से इसको बताता हूँ, देखिएगा। जैसे एक ये वर्ग है, एक ये वर्ग है, तो रास्ता का चौड़ाई यही ना है, ये जो है रास्ता है इसी का चौड़ाई। तो बड़ा वर्ग में से हम छोटा वाला को घटा देंगे, तो चलिए छोटा वाला वर्ग का भुजा तो आपको दे दिया है कितना, दस। अब बड़ा वाला का क्या हो जाएगा, बड़ा वाला का यही ना होगा कि छोटा वाला में देखिए दो मीटर इधर बढ़ रहा है, दो मीटर इधर, दो मीटर इधर, तो दो मीटर इधर, तो यानी दस में हम चार जोड़ देंगे यानी चौदह मीटर। तो हम क्या करेंगे कि बड़ा वर्ग वाले यानी बड़ा वर्ग में से हम छोटा को घटाएंगे, तो चौदह का स्क्वायर में से दस का स्क्वायर को घटा देंगे, तो एक सौ छियानवे में से हम सौ घटाएंगे, यानी छियानवे कितना हो जाएगा मीटर स्क्वायर, क्या हो जाएगा रास्ता का क्षेत्रफल। तो बस यही है कैलकुलेशन, मैं उतना बताया आपको समझाया, आपको वहाँ समझाना नहीं है, जल्दी फट से बना देना है, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि पॉइंट में है जोड़ना है बाबू, तो ये सब तो आप लोग जोड़ लोगे, इसको जोड़ लेना, आंसर आपका सामने कोई भी एक हो जाएगा, ठीक है।
तो अड़तीस आप देख लोगे, भी पॉइंट वाला जोड़ है तो इसे आप जोड़ लोगे, ठीक है। कि जोड़ने के लिए मैं बता दूं, तो अगर जोड़ने के लिए बताता हूं तो चलिए देखिएगा फास्ट में बताता हूं। पहला लिख लिया मैं चौवालीस पॉइंट चार चार, फिर लिखना है चार पॉइंट चार चार चार। तो देखिए पॉइंट के सामने पॉइंट लिखना है, फिर इधर अगर दाएं बाएं साइड है एक चार तो बाएं साइड एक साइड एक चार, और दाएं साइड देखिए तीन चार है तो तीन चार आप सामने सामने लिखते चल जाओ, आगे बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर एक चार है आपको, तो ये देखिए पॉइंट नहीं है इसमें, तो ये ओनली फॉर ये चार है, तो इसमें पॉइंट बैठा दो, जीरो जीरो अपना मन से ले लो। फिर है चार पॉइंट चार चार चार, तो फिर उसी तरह से चार पॉइंट चार चार चार, अब जोड़ दोगे तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो जीरो, तो चार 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 आठ, चार चार आठ चार बारह के दो हाथ में एक, चार चार आठ चार बारह, बारह एक तेरह के तीन हाथ में एक हो जाएगा, पॉइंट के पॉइंट रख दीजिए। चार चार आठ चार बारह सोलह, सोलह एक सत्रह के सात और चार और आइए कितना हो जाएगा पाँच, यानी संतावन पॉइंट थ्री टू एट आपका आंसर हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं आपका, है ना। चलिए एक क्वेश्चन और है घन घनाभ से। तो मैं आयत वर्ग वृत्त घन घनाभ शंकु गोला सबसे मैं क्वेश्चन करा चुका हूं, तो आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन में जाके उसका सबका अलग अलग लिंक दिया हूं, अलग अलग कराया हूं, पूरा टॉपिक से पूरा फार्मूला साथ कैसे उसको क्या आता है। तो चलिए घनाभ से क्वेश्चन है, तो चलिए आगे उसे आप देख लीजिएगा, इसे भी आप देख लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं, कह रहा है कि एक घनाभाकार, घनाभ और घन में अंतर होता है, तो लंबाई दे दिया है, चौड़ाई ऊंचाई तीनों चीज़ दे दिया है आपको, ठीक है, दस छः चार, तो इसका आयतन, तो आयतन बराबर होता है लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। तो चलिए दस गुने छः गुने का करेंगे चार, तो दस छः साठ चार कितना हो जाएगा दो सौ चालीस मीटर क्यूब। तो कहेंगे सर कि इतना फास्ट कैसे बन जाता है, तो फार्मूला याद रहेगा बाबू तो आपको बन जाएगा। तो चालीस नंबर क्वेश्चन है बाबू कि five x square plus six x plus two तथा three x square minus four x minus four को जोड़ें। तो चलिए जोड़ना है तो सेम जाति सेम जाति के साथ, स्क्वायर स्क्वायर के साथ, बिना स्क्वायर बिना स्क्वायर, और बिना एक्स वाई वाला है तो बिना एक्स वाई के साथ। तो चलिए मैं यहाँ लिख देता हूँ थ्री एक्स स्क्वायर, फिर है माइनस फोर एक्स और माइनस फोर, मैं सामने सामने लिख दिया। जोड़ना है बाबू तो जोड़ में चिन्ह चेंज नहीं होता है, घटाव में चिन्ह चेंज होता है। तो चलिए इसको दाएं साइड बाएं साइड कैसे भी जोड़िए कोई दिक्कत नहीं है, सब सेपरेट होता है, ये अलग अपने जुटेगा, ये अलग जुड़ जाएगा, ये अलग जुड़ जाएगा। तो चलिए फिर से एक बार लिख देता हूँ three x square minus four x और माइनस फोर। तो चलिए इसको करता हूँ, तो माइनस देखिए आगे चिन्ह देखना है, तो प्लस माइनस में बड़ा कौन है, माइनस वाला बड़ा है तो माइनस लिख देंगे, चार में से दो गया दो। अब देखिए सिक्स एक्स और फोर एक्स, तो आगे तो घटेगा प्लस माइनस है तो, तो छः में से चार जाएगा टू एक्स बचेगा, चिन्ह कौन प्लस वाला बड़ा तो प्लस में आ जाएगा, ठीक है। फिर देखिए दोनों प्लस प्लस में है, है ना, कुछ चिन्ह नहीं है तो प्लस प्लस तो जुड़ जाएगा पाँच तीन आठ एक्स स्क्वायर, तो यानी आठ x square plus two x square minus two कहाँ पे है, तो देख लीजिए, तो आपका ये आंसर कहाँ पे है बाबू, है ना, ये आंसर आपका ए में है। देखिए eight x square plus two x minus two A option. चलिए फट से मारेंगे चलेंगे। चलिए आगे देखते हैं, कह रहा है कि इकतालीस में कि यदि राम की आय श्याम की आय से बीस प्रतिशत कम है तो बताओ कि श्याम की आय राम की आय से कितना अधिक है, अधिक या ज़्यादा। तो जब ऐसा क्वेश्चन रहता है तो मैं बोला था कि जो दिया हुआ पहले वो प्रतिशत पहले लिख लेना, गुने सौ कर देना, क्योंकि प्रतिशत में पूछ रहा है कितना प्रतिशत ज़्यादा या कम, तो ज़्यादा या कम पूछेगा ही, कम दिल रहेगा ज़्यादा पूछेगा, ज़्यादा दिल रहेगा कम पूछेगा। तो यहाँ कम दिया हुआ है, ज़्यादा पूछा है प्रतिशत में, तो सौ गुना कर दिए। अब बटा अगर ज़्यादा करना है तो हम इसको घटा के आंसर देना है, तो घटाइए तो घट जाएगा तो अस्सी। चलिए बीस चौ अस्सी, चार से ही कट गया पच्चीस बार में, यानी पच्चीस प्रतिशत। कितना हो जाएगा आंसर बाबू, पच्चीस प्रतिशत बी। चलिए आगे देखते हैं बयालीस नंबर क्वेश्चन कि ये दिया है चार, बी दिया है तीन, सी दिया है पाँच, तो आपसे पूछ रहा है two into A plus B plus C. तो आगे A plus B plus C जोड़ते हैं तो पाँच तीन आठ चार, पाँच तीन आठ चार, बारह, बारह दूनी, कहा कि दो से फिर गुना कर देना, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, क्लियर है ना। तो इसको चलिए चौबीस आंसर। चलिए आगे देखते हैं। चलिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि चार भागा चार गुने, सॉरी चार भागा चार प्लस चार गुने चार माइनस चार। तो ऐसा भी लड़कन को बार बार पूछा जाता था बच्चे में, है ना, कि जोड़ दो जोड़ दो घटाओ भागा दो बताओ, तो सेम वही चीज़ है ये। तो पहले इसमें भागा का क्रिया हमको करना है, तो भागा करेंगे, उसके बाद गुना के करेंगे, तब जोड़ के तब घटाओ के। तो चलिए पहले भागा के मैं कर लेता हूँ। तो भागा करूँगा तो चार भागा चार यानी एक, अब प्लस चार गुने चार गुने चार माइनस चार, ठीक है। तो मैं इसे पहले भी बताया था कि अगर जोड़ घटाव बीच में आ जाता है तो आप कर ले सकते हो, एक ही बार यहीं पर गुना कर लेते, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं गुना तो वन प्लस यहाँ चार गुने चार था तो सोलह और माइनस चार, तो पहले जोड़ के तो सोलह एक जुड़ जाएगा सत्रह, सत्रह में से चार जाएगा कितना तेरह, तो आपका आंसर हो जाएगा ए तेरह, क्लियर। चलिए चालीस देखते हैं। चालीस नंबर में है कि दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस का औसत पूछ रहा है। तो मैं इससे पहले वाला वीडियो में सेट में भी आ, आ चुका है क्वेश्चन, और मैं औसत से भी क्वेश्चन कराया हूँ, आप लोग पहले वाला वीडियो देख लीजिएगा, है ना। तो चलिए देखते हैं औसत में क्या होता है कि सभी संख्या का योग कर देना है, सभी संख्या का योग कर देना है और कुल संख्या से भाग देना है। तो कितना संख्या है, दस, एक गो है, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, तो पाँच से भागा दे देंगे। तो दस पंद्रह पच्चीस और बीस कितना हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस और पच्चीस कितना हो जाएगा सत्तर, और सत्तर और तीस कितना सौ, सौ बाई पाँच यानी बीस इसका आंसर हो जाएगा, है ना। तो बस आसानी है, औसत ही सभी कोई भारी क्वेश्चन नहीं है। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि टू एक्स प्लस वाई बराबर चार तथा three x plus two y बराबर सात हो तो वाई के मान पूछ रहा है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो चलिए मैं इसे भी बता देता हूँ आप लोग को। चलिए देखते हैं, टू एक्स और प्लस वाई बराबर चार और three x plus two y बराबर सात। तो चलिए आपसे पूछ रहा था बाई का मान, तो हम एक्स को काट देंगे तो बाई का मान आ जाएगा। अगर एक्स के पूछेगा तो बाई के काट दीजिएगा। तो मैं एक्स के काटने के लिए, इसके काटने के लिए क्या करना है, सेम करना होगा। तो ये दो है और ये तीन है, तो इसको चलिए उल्टा गुना कर दीजिए, जैसे भी बताया था इससे पहले वाला रेशियो में। तो इसमें तीन से गुना कर देंगे, इसमें दो से गुना कर देंगे, तो ये हो जाएगा, ये भी छः हो जाएगा, ये भी छः हो जाएगा। मैं थोड़ा सा जगह कम रहा था इसलिए मैं यहीं पे कर दिया, छः छः हो जाएगा, है ना। यहाँ पर थ्री हो जाएगा, और ये हो जाएगा दो दूनी के चार हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। चलिए, और ये हो जाएगा चार तिया बारह, और ये हो जाएगा सात दूनी चौदह। ठीक है, ये सब ध्यान में थोड़ा सा रखना है, देखता हूँ कि कितना आप लोग को ध्यान में रहता है। रह गया। अब देखिए सब प्लस में है, ये भी प्लस में था, ये भी प्लस में है, तो कैसे कटेगा बाबू, तो घटाने पर, तो घटा देंगे तो यहाँ देखिए घटाओ प्लस है तो घटाओ, प्लस है तो घटाओ, यहाँ पर भी प्लस है तो घटाओ, तो चलिए ये कट जाएगा। अब ये देखिए चार में से तीन घट जाएगा, कहा कि प्लस माइनस में ना, ये प्लस में हो गया, ये माइनस में हो गया, तो घट जाएगा चार में से तीन, तो एक बाई खाली बाई बच जाएगा कौची में, तो माइनस वाला बढ़े, चार बढ़े तो माइनस में, अब बराबर इधर से घटाएंगे तो ऊपर आ गया था बारह, नीचे था चौदह, चौदह में से ही बारह क्योंकि देखिए नीचे माइनस है और ऊपर प्लस था तो घटाएंगे तो माइनस टू, कहा कि माइनस वाला बड़ा है तो माइनस चौदह में से बारह गए दो, माइनस माइनस कट गया यानी बाई बराबर टू। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन को। तो चलिए देखिए आपको आपको ऑप्शन मिल गया, तो ऑप्शन ए है यहाँ पर टू। फर्स्ट बहुत जल्दी बन जाता है बाबू। चलिए आगे देखते हैं छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। छियालीस कह रहा है कि एक व्यक्ति बारह किलोमीटर पश्चिम की ओर चलने के बाद तीन किलोमीटर दक्षिण एवं पुनः एवं पुनः मुड़कर आठ किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर चलता है, तो बताइए प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। तो चलिए इसे भी मैं बता देता हूँ। तो चलिए इसको डायरेक्शन में लेता हूँ थोड़ा सा, चलिए देख लेता हूँ। ये डायरेक्शन ले लिया तो ऊपर नॉर्थ होता है, नीचे साउथ होता है, इधर ईस्ट होता है, इधर वेस्ट होता है। मूल बिंदु आप यहाँ मान लीजिएगा, स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ पे लीजिएगा, जो वहाँ पे कटता है। तो कह रहा है कि एक व्यक्ति 12 किलोमीटर पश्चिम की ओर चलने के बाद, तो चलिए पश्चिम चला पहले 12, तो मान के चलिए यहाँ पर पहुँच गया ये 12 किलोमीटर दूरी तय करके। चलने के बाद तीन किलोमीटर दक्षिण, तो तीन किलोमीटर दक्षिण अब चलेंगे, यहाँ से हम एक एक लाइन तोड़ना है, तो तीन किलोमीटर में इधर चल गया दक्षिण की ओर, ठीक है, तीन किलोमीटर चल गया ना बाबू दक्षिण की ओर। चलिए अब कहा कि वह एवं पुनः घूमकर आठ किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर चलता है, तो यहाँ से पूरब अगर चलेगा तो पूरब इधर ना है, तो आठ किलोमीटर, तो देखिए आठ, यहाँ से यहाँ तक था बारह, ये जो लाइन था आपका बारह था ये सामने वाला, तो नीचे अगर आठ जाएगा तो यहाँ तक तो नहीं पहुँचेगा इस लाइन पे, यहाँ नहीं ना, तो आठ चलिए यहाँ तक पहुँच गया आठ किलोमीटर।
तो पूछ रहा है कि वह कितनी दूरी पर है प्रारंभिक स्थान से। प्रारंभिक स्थान ये है, यहाँ से यहाँ पूछ रहा है, ये दूरी, यही दूरी ना पूछ रहा है बाबू। तो ये दूरी निकालने के लिए आप देखो तो ये आपका तीन है, ये अगर ऐसे करते हैं यहाँ से यहाँ मिला देते हैं, क्योंकि इस दूरी को निकालने के लिए हमको पहले देखिए इसको ओ मान लेते हैं, इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, ठीक है। तो ये देखिए तो सामने सामने ये तीन है, एन तीन तो एन भी तीन, यहाँ से ये जो लाइन था आठ था, तो सॉरी बारह था, तो बारह में से आठ एन चल गया यहाँ तक, एन आठ चल गया, तो इधर बच गया चार। तो देखिए ये चार हो गया, ये तीन हो गया। आपसे ये तिरछा वाला लाइन पूछ रहा है, तिरछा वाला लाइन ये वाला पूछ रहा था। तो चलिए कर्ण बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार, ये बड़ा भुजा हो गया ना, तो चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, सोलह और नौ कितना हो जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल पाँच किलोमीटर, यानी आपका हो जाएगा बी ऑप्शन पच्चीस किलोमीटर, सॉरी पाँच किलोमीटर। चलिए आगे देखते हैं सैंतालीस नंबर क्वेश्चन। अब रीजनिंग आ गया है तो ये सब आप लोग कर ही लोगे, है ना, तो रीजनिंग आप कर लोगे ये सब कैसे। देखिए डी ई पी ए के है, इसको कैसे के ए पी डब्ल्यू डी लिखा है, तो जस्ट खाली उल्टा कर दिया बाबू, डी डब्ल्यू पी ए को के ए पी डब्ल्यू डी कैसे लिखा है, तो देखो क्या किया है, आगे के यहाँ से के ले लिया, फिर ए लिया, फिर पी लिया, फिर डबल ई और फिर डी, यानी उल्टा लिख दिया है। तो इसे मैं भाई उल्टा लिखूंगा, इसको भी उल्टा लिख दीजिए, तो आगे एल लूँगा, फिर यू लूँगा, फिर के लूँगा, फिर यू लूँगा, फिर एम लूँगा। तो ये देखिए कहाँ पर है, तो ये ए ऑप्शन है आपका फर्स्ट। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि अमिताभ बच्चन आमिर खान, तो संजय दत्त, है ना, तो संजय दत्त क्या हो जाएगा, क्योंकि जो जिससे रिलेट रहेगा वही ना, तो ये हो जाएगा आपका धर्मेंद्र, है ना, क्योंकि विराट कोहली, नरेंद्र मोदी, सचिन तेंदुलकर सब अलग अलग है, तो अमिताभ बच्चन, आमिर खान, संजय दत्त, तो फिर धर्मेंद्र भी उसी रूल में आएगा क्योंकि सब फिल्म इंडस्ट्री से हैं। चलिए देखते हैं उनचास नंबर क्वेश्चन। उनचास में है एन ए एम ओ को ओ सी पी एस लिखा है, जी ओ डी एस को क्या लिखा जाएगा, इसको पूछ रहा है, है ना, उनचास में इसको पूछ रहा है। तो देखिए एन से कैसे ये ओ लिख दिया है, है ना, देखो एन से ओ लिखा तो एन के बाद होता है एन ओ, है ना, ए के बाद देखिए बी के बाद सी लिख दिया, दो बढ़ा, एम के बाद देखिए पी लिख दिया है, ओ के बाद एस लिख दिया, तो उसी तरह से जी से आगे एक बढ़ना, ओ से दो बढ़ना, डी से तीन, एस से चार बढ़ के आप लिख देना, ठीक है। चलिए पचास नंबर क्वेश्चन लास्ट देखता हूँ इस सेट का बाबू, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है। तो ये है आपका कि दस के बाद सौ, सौ के बाद दो सौ, दो सौ के बाद तीन सौ, दस के बाद देखिए यहाँ पे सौ कर दिया, सौ के बाद दो सौ, दो सौ के बाद तीन सौ, है ना। तो ये थोड़ा सा डिफ़ॉल्ट दिया है, कुछ अलग दिया है, तो इसे आप देखिएगा किस टाइप से इसको किया है।
दस से दस गुना किया, ठीक है, दस से दस गुना किया, फिर प्लस फिर इसमें गुने टू किया है, फिर इसको थोड़ा सा आप देख लोगे, ठीक है। ये रीजनिंग जो होता है, ये सब जो होता है आपको थोड़ा सा दिमाग तो इसमें टाइम थोड़ा सा लग जाएगा, इसलिए आप इसको बना के देना आंसर, ठीक है। देखता हूँ कि किन से बन गया, फिर का मैं फिर मैं इसको ऑप्शन आपको आंसर दे दूंगा, ठीक है। चलिए ठीक है, तो बस इतना ही तक। जय हिंद, जय भारत। अपने दोस्तों में ज़रूर इसे शेयर कर दें इस वीडियो को, ताकि उन्हें फ़ायदा हो। कोई भी कंपटीशन से तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए फ़ायदा करेगा। ग्रुप डी हो, एन टी पी सी, किसी चीज़ में ये काम करता है। ये नहीं कि सब में बहुत भारी भारी क्वेश्चन पूछता है, बहुत ही अलग क्वेश्चन पूछता है। एक बेस पहले बन जाएगा तभी आप एडवांस याद कर पाओगे। तो बस इतना ही तक। जय हिंद, जय भारत।